दो मिनट समय निकाल कर ज़रूर सुने। जीवन की सच्चाई। जीवन की सच्चाई क्या है? जीने की राह में ही जीवन की सच्चाई छुपी हुई है। ज़िंदगी चलती रहती है, समय किसी के लिए नहीं रुकता है। ये भी ज़िंदगी का सच है जो कोई भी बदल नहीं सकता है, मगर कुछ बदला जा सकता है, वो हम खुद हैं। हम अपने आप को बदल कर अपने जीवन को कुछ हद तक बदल सकते हैं। जीवन की यही सच्चाई है। जो यहाँ आया है उसे एक दिन यहाँ से चला जाना है, चले जाना है। कोई भी यहाँ नहीं रुका है, इसलिए हमें अपने जीवन की राह को ठीक करना होगा। हमारे अंदर बहुत सी ऐसी बातें हैं जो छुपी हुई है, उन्हें हमें जगाना होगा। यहाँ हम आपको जीवन की सच्चाई से जुड़े विचार quotes इस वीडियो में बताएंगे। अगर आपको जीवन की सच्चाई quotes इन हिंदी पसंद आए तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हैं। ज़िंदगी में भरोसा अगर खुद पर हो तो हमारी मजबूती बन जाती है, और अगर भरोसा दूसरों पर हो तो वह हमारी कमज़ोरी बन जाती है। हम जब तक यह जान पाते हैं कि ज़िंदगी क्या है, तब तक यह आधी ख़त्म हो चुकी होती है। जिसने अपना मन भगवान में लगा लिया, उसने अपना जीवन समझो सुलझा लिया। केवल आप ही अपना जीवन बदल सकते हैं, कोई और आपके लिए यह नहीं करेगा। वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, पर ज़िंदगी नहीं मिलती है वक्त बदलने के लिए। ज़िंदगी में इतनी गलतियाँ ना करो कि पेंसिल से पहले रबड़ घिस जाए, और रबड़ को इतना मत घिसो कि घिसी ज़िंदगी का पेज ही फट जाए। जीवन बुद्धिमानों के लिए एक सपना है, मूर्खों के लिए एक खेल, अमीरों के लिए कॉमेडी, गरीबों के लिए एक त्रासदी। ऐसे जियो जैसे तुम्हें कल मरना हो, ऐसे सीखो जैसे तुम्हें हमेशा के लिए जीना हो। मौत ज़िंदगी का सबसे बड़ा नुकसान नहीं है, सबसे बड़ा नुकसान वो है जो हमारे ज़िंदगी ज़िंदा रहते हुए भी हमारे भीतर मर जाता है। बेशक किसी को माफ़ बार बार करें, पर भरोसा एक बार ही करें। हमारा समय सीमित होता है, इसलिए हमें दूसरे की ज़िंदगी जीकर कभी बर्बाद नहीं कर ना करें। दुनिया हाल उन्हीं से पूछती है जिनके हालात ठीक हों, और जो तकलीफ़ में हो उन्हें लोग पूछना ही भूल जाते हैं।
खुश वही रहते हैं जो अपनी परिस्थिति को देखकर फैसला लेते हैं, दुनिया को देखकर नहीं। खुशी तभी मिलेगी जब सबसे पहले हम उन्हें भूल जाएँगे जो हमें भूल गए हैं। यहाँ ना तो कोई प्यारा होता है और ना ही कोई अपना। जो भी होता है केवल ज़रूरत का खेल होता है। ज़िंदगी की सच्चाई यही है कि ठोकर लगने पर भी इंसान चलना सीखता है, धोखा खाने पर भी ज़िंदगी का स्वाद आता है। ज़िंदगी का सच यह है कि आपको चुनाव करना होगा, आप जो भी चुनते हैं वही आपकी ज़िंदगी का दिशा निर्धारित करता है। एक सच यह भी है कि बिना लोगों द्वारा आलोचना के सफलता की सीढ़ी नहीं चढ़ी जा सकती है। अपने दिमाग का इस्तेमाल करें ताकि आप अपने दिल को एक अच्छी ज़िंदगी दे सकें। ज़िंदगी हर समय आपसे बात करती है, बस इससे सुनने की ज़रूरत है। ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत है, बस इसे देखने की नज़रिया चाहिए। आजकल सब यही कहते रहते हैं, वक्त नहीं मिलता। मुझे समझ में नहीं आता है कि बिजी वक्त हो गया है या आदमी। हमें सुख नहीं मिल सकता यदि विश्वास किन्हीं और पर और चीज़ों में करें और अमल किन्हीं और चीज़ों पर। निकले हम दुनिया की भीड़ में तो पता चला कि हर वो शख्स अकेला है जो दूसरों का भरोसा करता है। पैसा कमाने के लिए इतना वक्त ना करो, इतना वक्त खर्च ना करो कि पैसा खर्च करने के लिए ज़िंदगी में वक्त ही ना बचे। अगर भविष्य के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा तो ज़िंदगी रोमांचक कभी नहीं रहेगी। हर किसी की ज़िंदगी में समस्याएँ हैं, लेकिन इंसान केवल खुद की समस्याएँ को ही सबसे ज़्यादा और बड़ी समझता है। जब जेब खाली, दिल टूटा और ज़िंदगी में लोग सिर्फ तुम्हें नीचे गिराने के लिए ही लगे हो, तो ज़िंदगी में यही वो वक्त होता है जब इंसान को खुद में एक नई शक्तिशाली इंसान का पता चलता है। मरने नहीं देती ज़िंदगी जब तक जीना ना सिखा देती। ज़िंदगी मीठी बनाने के लिए अक्सर सही वक्त पर कड़वा घूंट पीना ज़रूरी होता है। वक्त रहते संभल जाना, वरना लोग तुम्हारी मासूमियत से खेल जाएँगे। ज़िंदगी में बहुत परेशानियाँ आएगी, लेकिन उससे लड़ते हुए एक अच्छी ज़िंदगी की उम्मीद करना, यही असल ज़िंदगी है। जिस दिन ज़रूरत और इच्छा में फ़र्क समझ में आ जाएँगे जाए तो समझ जाना अब मैच्योर हो गए हो। जिसने तुम्हारा साथ बुरे वक्त में दिया हो, उस इंसान के साथ कभी ना छोड़ो, छोड़ें। पानी में गिरने से जान नहीं जाती, जान तब जाती है जब तैरना नहीं आता है। ज़िंदगी में अगर कुछ करना है और कुछ बनना है तो अकेले रहना सीखो। असफलताएँ आपको नहीं रोकती, मुश्किलें भी आपको नहीं रोकती, आप खुद अपने आप को रोकते हो। बाहर की चुनौतियों की वजह से नहीं, बल्कि अपने अंदर की कमज़ोरी की वजह से। जहाँ उम्मीद नहीं होती है, वहाँ तकलीफ़ की कोई गुंजाइश भी नहीं होती है। ये ज़िंदगी हमेशा आपको कुछ न कुछ सिखाती रहती है, इसलिए दोष देने के बजाय इससे सीखें और अपनी ज़िंदगी के सबसे बेहतरीन खिलाड़ी बनें। भावनाओं को संभालने का वाला इंसान हमेशा ज़िंदगी की ऊंचाई पर सबसे ऊपर होता है। दुनिया में झूठ धीरे से भी बोलेंगे तो सब सुन लेंगे, मगर सच चिल्लाने पर भी कोई नहीं सुनता। सोच हमेशा ऐसी रखो, जो मुझे आता है उसे मैं कर लूँगा, जो मुझे नहीं आता है उसे मैं सीख लूँगा। सूखे पत्तों की तरह मत बनाओ अपनी ज़िंदगी। इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो बटोरते हैं और आग लगा देते हैं। जीवन में जो समझ खाली पेट और खाली जेब सिखाती है, वो कोई और नहीं सिखा सकता है। आप आज क्या कर रहे हो ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का एक दिन आज दाव पर लग चुका है। सभी दिनों में सबसे अधिक बर्बाद किया गया दिन वो है जिस दिन आप हंसे ना हो। जो चीज़ें आप अपने लिए करते हैं, वे आपके जाने के साथ चली जाती है, लेकिन जो चीज़ें आप औरों के लिए करते हैं, वे आपकी विरासत के रूप में यहाँ रहती है।